तू, तुम और आप ये जो तू का सब्द है पाली का सब्द है तुम भी पाली का सब्द है आप नहीं है आप पाली में कहीं नहीं मिलता पुरानी भासा में आप सब्द नहीं है तू का मतलब एक वेक्ति होता है और तुम का मतलब बहुत सारे वेक्ति जो आज के समय में बोला जाता है उस समय ये तू के बहुत सारे वचन थे जो तुम्हे में आते हैं, तुम्हा में आते हैं तुम्ही में आते हैं, ऐसे बनते हैं आप अगर ध्यान दोगे तो हरियाने के अंदर यानि के जो अरिययान है अरिये का मतलब जहां स्रेष्ट ग्यान है अरिययान यानि अरियाना हरियाना उसके अंदर जो बाप और बेटा अगर बात करते हैं तो तू कह के बात करते हैं तू कित जा रहा है तू कित आ रहा है कित हांड रहा है कित हांड रही है और अगर वो किसी बाहर वाले व्यक्ति को भी बात करते हैं तो तू कह के ही बात करते हैं और के भाई तू कि जा रहा है के हाल चाले हैं तेरे के कर रहा है तू ये बात हैं कुसी जो बाहर के और जो लोग हैं जो तू का अस्तमान नहीं करते या जिनके माइंड के अंदर, मन के अंदर ये भरा हुआ है कि तू बहुत जादा बेचती वाला सब्द है ये हमें तू कहके बात कर रहा है, हमाँ जगड़ा भी हो जाता है तूने हमको तू कैसे कहा, तेरी हिम्मत कैसे होई तू कहने की तू तड़ा करके ये चलता है, यानि तू तड़ा करके बात कर रहा है पाली के अंदर पुरानी भासा में तीन इस्तर नहीं थे तीन इस्तर का मतलब है कि गुलाम की भासा अलग और राजा की भासा अलग और बीच वाले आदमी की भासा अलग बाहर के जो लोग गुस्पैटी ये भारत में आये उन्होंने अपने आपको उपर रखने के लिए भासा में भी इस तर बना दिये भासा की भी उन्होंने शेर्णिया बना दी भासा भी उँच नीच कर दी अगर भासा उँच नीच नीच नी होगी तो फिर आप कैसे ये जाहिद करेंगे कि मैं बड़ा और और कोई छोटा या मैं छोटा और कोई बड़ा यानि बोलने की अंदाज से आपको ये पता चल जाएगा कि इसमें कौन सामाजिक तरीके से नीचे बनाया हुआ है और कौन सामाजिक तरीके से उपर उठा हुआ है या बनाया हुआ है यानि भासा बोलते ही अगर आप किसी को तू कहके बोलते हैं तो इसका मतलब वो आपसे दबा हुआ है या तो उम्र में दबा हुआ है या आपसे ग्यान में दबा हुआ है या आपसे करजे में दबा हुआ है या वो गरीब है या वो कमजोर है या उसकी सेर्णी सामाजिक रूप से कमजोर बना रखी है या उसको जवरजस्ती छोटा करने के लिए तू बुला जा रहा है आप अगर देखेंगे और ध्यान देंगे तो पुराने समय में या पिच्चरों के अंदर भी या आज भी अगर एक छोटा बच्चा जो अभी पैदा हुआ है और वो किसी ऐसे घर में पैदा हुआ है जहां ये सेर्णी उच नीच की बहुत जादा चलती है जहां अपने आपको बहुत उचा मानते हैं वो लोग और बाकी लोगों को नीचा तो वो अपने छोड़े से बच्चे को भ होता है छे मिने का उसे भी आप कहा के संबोधित करते हैं आप तो बड़े अच्चे हैं आप तो बड़ा मुस्का रहे हैं और जो उसको खलाने वाली आया है या जो उसको ले जाने वाला ड्रैवर है या जो उसको ले जाने वाला करमचारी है या जो उसको ले जाने वाला क तू खाना लेया, तू कहां गई थी, तू मर गई थी, तू जिंदा थी, तिरे को अकल नहीं है, बच्चा ग्रा देगी तू, गाली भी साथ में बग देते हैं। तो बच्चे को तो पता नहीं कि आपका मतलब क्या है, और तू का मतलब क्या है, छोटा है, मगर बच्चा अपने खरवालों को आप कहके बोलता है, और उसको तू कहके बोलता और अगर कभी वो आप कहके बोलता भी है उसको तो घरवाले टोक देते हैं कि इसको आप नहीं बोलना है इसको तू कहके बोलना है तुम कहके बोलना है बच्चे को तब समझ में नहीं आती मगर बच्चे के दिमाग में ये सेटिंग ये डाला जाता है सेट किया जाता है सेट तो रिक्से वाले को भी तू कहके बोलता है, जो दुकांदार अगर चलका है, उसको भी तू कहके बोलता है, यानि उसको सीखते सीखते ये समझ में आ जाता है, किसको तू कहके बात करनी है, किसको तू कहके बात करनी है, किसको आप कहके बात करनी है, और ये इसलिए डाला ज क्योंकि अगर तू कहके जिसको बूला जाता है वो मानसिक रूप से कमजूर हो जाता है अपने आपको कमजूर महसुष करता है और वो उस कमजुरी के तहत मैं विरोध नहीं कर बाता है और बरावर्थ ही कभी सोचेगा भी नहीं अगर labor काम कर रही है कहीं तो labor का जो supervisor है या जो ठेकेदार है वो हमेसा उसको तू कहके ही बात करेगा और खुब बड़ी गाली पकेगा जबकि बिना labor के एक एक एट रखी नहीं जा सकती एक मंज नहीं बन सकती, एक पैसा नहीं कमा सकता factory के अंदर भी labor को तू ही कह के बात करते हैं सब जितने भी ये लोग काम करते हैं ड्रैवर हैं या लेवर हैं या जो इस तरह का काम करते हैं उन सब को तू कह के बात करते हैं ये जो तीन इस तरह की भासा है यानि तू, तुम और आप ये बहुत बाद में विक्षित होई और ये अभी तक भी भारत में मैंटेन है जब कि पुराने समय में बुद्ध के समय में ये बात नहीं थी बुद्ध के समय में आप सब था नहीं और जिसको बोलते थे नाम लेके बोलते थे बुद्ध तो जिसको बोलते थे भंते ही बोलते थे यानि कि अपने भिक्कू को वो भंते ही कहगे बोलते थे और जो भंते आपस में एक दूसे ही बोलते थे वो भंते या भिक्कू कहगे बात करते थे तो वहां, तु या तुम या आपका कोई सिस्टम, उस भाषा में कहीं दिखाई देता नहीं ये बहुत बाद में जाके सब्दे हुए है जिसमें आया सब्द और अरे सब्द या आया सब्द जोड़े गये हैं या जो भालक और मालक थे उनके भाडू और गाडू करके नाम बनाए गए। भालक उसको बोलते हैं जो धम को पढ़ाने वाले लोग होते थे और गड़क उनको बोलते हैं जो गड़ना करते थे मोंसी होते थे और उनका ध्यान रखते थे क्या बोला क्या सुना उनको बाद मे गाली बनाया भड़क का भाड़ू बना दिया गड़क का गाड़ू और आये का जो आये सब्द था आये का मतलब होता था कि किसी को सम्मुदित करते थे तो आये बरावर का सब्द होता था आये क्या कर रहे हैं या महिला को सम्मुदित करते थे तो आया क्या कर रहे हैं आये औ आज भी महाराष्ट में चलता है वो नीचे वाले जो लोगें उनको भड़े क्या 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 बोलता था जो पद में छोटे नीचे होते थे राजा को ये कहनo का अधिकार था ये राजा ही बोलता था भड़े तो ये जो सब्द के इस्तर बनाए गए और जो सद के अंदर जाती और भासा के अंदर जो जाती बनाई गई है ये जातियों के सिस्टम को ये मनेवज्ञानिक रूप से जो गुलाम बनाना का सिस्टम है उसको मेंटेन किया गया है। आपने कभी ध्यान इसको दिया नहीं है। बिगड गया बराबरी पर कैसे आ गया तू हमें ढो बस और हम तुझे तू भी कहेंगे और तुझे गाली बखेंगे और फटा हुआ नोट भी देंगे और पंदरे की जगे 10 रुपे देंगे ये मांसी गुलामी बनाने की विवस्ता भारत के अंदर भासा के अंदर बोल चाल बना लेता है उसका बन जाता है प्रक्टिस करते है उसकी अदत में आ जाता है फिर वो ऐसे ही बात करता है बिहार से जो लेवर आती है बिहार सी सारी लेवर पूरे देश में काम करती है पंजाब के खेतों में काम करती है गुजरात की इंड़स्ट्री में काम करती है आप और तुम क्या के बात करता है इस सिस्टम को तोड़ना चाहिए और भगवान बुद्ध के पुराने सिस्टम को ले के आना चाहिए जहां समता का सबको बरावर दिकार है और बोलने में भी है यह बात मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि एक वीवर ने कहा कि आप सबसे पहले अम्बेटकर जी बोलिए मैं अम्बेटकर के दुस्मन वीडियो बना रहा हूँ तो मेरी भासा को बात करनें मैं अम्बेटकर और अम्बेटकर जी कि एवार मैं बुद्ध को बुद्ध करता है और बुद्ध करते हैं बोलता हूँ क्योंकि अगर आप कहते हैं कि बुद्ध करता है इसका मतलब एक बुद्ध करता है और अगर बुद्ध करते हैं इसका मतलब बहुत सारे बुद्ध करते हैं अगर आप ध्यान देंगे तो भासा में जद बेजती वाला, वही हम अपनाए हुए हैं, हम सामने वाले से ये कहते हैं कि तुम हमें आप बोलो और तुम बोलो और तमीज से बोलो जी बोलो और बहु बचन में बोलो, बहु बचन का मतलब है आप क्या कर रहे हैं, वे क्या कर रहे हैं, यानि कि एक सिंगल ब तो उसे बहुबचन में बोलना पड़ता है, वे आ रहे हैं, वो यह यह नहीं कहता कि वे है आ रहा है, वे आ रहे हैं, यानिकर बहुबचन में बोलने से इज्जत मिलती है, ये इसलिए एक बेलीमां, इसलिए एक perception बनाया गया, क्योंकि सामने वाले एक व्यक्ति को हमेसा ज् अभ आप इसका मनोग ज्यान समझ इए अगर हम ये कहेंगे व profit आ रहा है तो हमारे मन में एक बला हैगा कि अकेला आ रहा है कोई दिकत वाली बात नहीं और अगर हम ये कहेंगे कि व आ रहे हैं तो इसका मतलई ये है कि उसके पीछे बेसा कैं मैं दिखाई नहीं दे रहे गैंगर बहुत लोग हैं उनसे मैं डरना है आप अगर ध्यान देंगे तो ये सारे घॉस तीन इस्तर mendys is to be my means या निको मैं यो तुम है और तु तु है या आप है यानि तु आप और तुम इसमें तीन इस्तर हैं अगर मैं या हम में आप देखोगे या वे में देखोगे या वह में देखोगे तो उसमें इस तर नहीं है यानि कि अगर समू में कोई व्यक्ति आता है जैसे आप लोग बहुत सारे समू में गुरूप में खड़े हुए है फिर वो कहगा के ये लोग आए अब तमीज से बोलेगा क्योंकि गुरूप है ये लोग आए अगर हम बहुत सारे लोग खड़े हुए हैं तो तमीज से बोल जाएगा कि हम लोग ये करेंगे अब ये तमीज हो गई या ये तैजीव हो गई मगर मैं अकेला हूँ तो उसको फिर कोई भी आदमी तू कह के बोल सकता है मगर अगर बहुत सारे हैं तो वे कह के बोलेगा ये सब कह के बोलेगा फिर तमीज से बोलेगा ये भासा का चरितर है ये भासा का मनुवग ज्यान है ये भासा का पूरा सिस्टम है इसको समझिए इसलिए अगर आप किसी को तू बोलते हैं तो कोशिश कीजिए कि वो तू बोलके बात करें बरावरता रहें और अगर आप किसी को आप बोलते हैं तो कोशिश करिए कि वो आप क्या के बात करें अगर सामने वाला आपको आप कह के बात नहीं कर रहा है तो उसके लेबल पर आजाईए तुम पर या तू पर आजाईए इसलिए भी मैं आपको बोल रहा हूं क्योंकि एक वार एक व्यक्ति मैं पहली पहली वार एक किसी व्यक्ति से मिला वो किसी दफ्तर में काम करता था तो वहां उसने मुझे तू कह के बात की तू क्या है और कहां से आया है तू किस से आया है मुझे बड़ा बुरा लगा क्योंकि हमारे यहां तू कह के बात सिखा ही नहीं हमें तू हमारे यहां लगता जिसा गाली हो वो हर्याने का था तो मुझे बहुत गुसा आया मैं जो जहां वो काम कटा था उसके अफसर के पास गया और मैंने उसको गटी मारके बुलवाया वो आया मैंने का आप जो तुम मुझे बहां बोल रहे थे आप बोल के दिखाओ कहने लगा कि मैं आपको क्या बोल रहा था जी तो मैंने कहा कि आप मुझे तू कहके बात कर रहे थे अब आप कहके बात कर रहे हैं अपने अपसर के आगे आप कहो ना और अपने अपसर से ज़रा तू करके बात करो तो उसकी सिट्टी पिट्टी गुम हो गई, वहाँ तो मामरा सुट गया, क्योंकि मेरे इंसेट हुई, मुझे लगा तू क्या कि इंसेट हुई है, मगर बात में जब मैंने इसको सोचा और समझा और जाना, तो पता चला कि वो बिल्कुल ठीक बोला था, क्योंकि परानी भासा में तू करके ही बात करते हैं, आप वाली जो भासा है, यह बहुत नई भासा है, यह भासा है, अमीरों की, गरीवों की, उचे लोगों की, छोटे लोगों की, गुलाम लोगों की, मालिक लोगों की, जो किसी का शोशन करते हैं और शोशन करने वाला होता है उन लोगों की इस भासा के उपियोग से बचें और या तो अगर सामने कोई तू बोलता है तो आप बुलकु तू पर आ जाएं थोड़ी हिम्मत रखें थोड़ी समझ रखें तूम बोलता है तो तूम पर आ जाएं बेसक अपनी दाम्मन शरनं गचामे संगन शरनं गचामे दाम्मन शरनं गचामे संगं शरनं गचामे